हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप CUET के थ्रू UP के अंदर MCA कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं कि CUET के स्कोर कार्ड से आपको कौन से ऐसे बेस्ट कॉलेजेस हैं जहां पर आपको एडमिशन मिल सकता है, तो आपकी जो CUET की काउंसलिंग जो कि स्टार्ट होने वाली है अगस्त के फर्स्ट वीक में कभी भी स्टार्ट हो सकती है, जैसा कि आपका UP टेक पोर्टल पे ये चीज़ मेंशन है। UP टेक पोर्टल क्या है? ये आपका एडमिशन पोर्टल है जहां से आपकी CUET की काउंसलिंग होगी। CUET की काउंसलिंग अलग नहीं हो रही है, वहीं पे हो रही है जहां बीटेक वाले बच्चों की काउंसलिंग हो रही है। काउंसलिंग कराने से पहले या काउंसलिंग स्टार्ट होने से पहले आपको ये जानना बहुत जरूरी है कौन-कौन से ऐसे बेस्ट कॉलेजेस हैं जहां पर आप CUET के स्कोर कार्ड से UP में एडमिशन ले सकते हैं। तो यहाँ पर टॉप टेन कॉलेजेस की लिस्ट आपके साथ में शेयर की जाएगी। कॉलेज के नेम, कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर, ये दो चीजें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ पर बताएंगे। इसके अलावा कुछ ऐसे टॉप प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स हैं इस लिस्ट में, आपके कुछ गवर्नमेंट कॉलेज हैं, कुछ आपके प्राइवेट इंस्टीट्यूट्स भी हैं। तो कुछ ऐसे टॉप टॉप इंस्टीट्यूट्स हैं जहां पर अगर आप एडमिशन लेते हैं MCA कोर्स में तो वो कंप्लीटली फ्रूटफुल रहेगा या वर्थ it रहेगा, क्योंकि वहां पर प्लेसमेंट्स हो गया, प्लेसमेंट्स या क्वालिटी एजुकेशन आपको अच्छी मिलती है। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। टॉप 15 लगभग यहाँ पर 10 कॉलेजेस हैं, 5 आपको मैं एडिशनल और कॉलेजेस आपको बता दूंगा जहां आप, जिनको आप कंसीडर कर सकते हैं अपने MCA कोर्स के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आपका सबसे पहले नंबर पे कॉलेज है UP CUET की जो काउंसलिंग है उससे रिलेटेड और भी वीडियोस हम लोग देंगे आपको। तो चैनल पर अगर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि आगे की पूरी काउंसलिंग आपको गाइडेंस मिलता रहे, सपोर्ट मिलता रहे। और कोई भी आपको अगर हेल्प चाहिए तो उसके लिए हमारी टीम का हेल्पलाइन नंबर अवेलेबल होगा, आप टीम को भी कॉल करके कॉलेज के बारे में, एडमिशन प्रोसेस के बारे में इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। और कॉलेज की बात करें, पहले नंबर पे आपका आईटी लखनऊ है। आईटी लखनऊ आपका AKTU से एफिलिएटेड कॉलेज है। AKTU आपका एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और ये भी आपका गवर्नमेंट कॉलेज है, है ना, गवर्नमेंट कॉलेज है जहां पर आपकी फीस लगेगी सिक्सटी फोर थाउजेंड। फीस कम है, कॉलेज भी बढ़िया है, इसलिए कट ऑफ भी यहाँ पे काफी हाई रहेगी। आपको अच्छे मार्क्स इन हाई मार्क या हाई स्कोर आपको लाना रहेगा। अगर आपका हाई स्कोर है तो इस कॉलेज में आपका एडमिशन हो जाएगा। नेक्स्ट आपका सेकंड नंबर पे कॉलेज है KNIT Sultanpur. KNIT Sultanpur जो कॉलेज है लखनऊ के पास में एक आपका जो डिस्ट्रिक्ट है सुल्तानपुर डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पे लोकेटेड है, गवर्नमेंट कॉलेज है। फिलहाल यहाँ पे कुछ आपके जो गवर्नमेंट कॉलेज है AKTU से एफिलिएटेड है, ये भी आपका APJ Abdul Kalam technical university से एफिलिएटेड है। फिफ्टी टू थाउजेंड यहाँ पर आपकी पर ईयर फीस लगने वाली है इस कॉलेज के अंदर। नेक्स्ट आपका यूनिवर्सिटीज आ जाएंगी। कुछ आपकी ऐसे स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं जिनमें MCA कोर्स अवेलेबल है। अगर यहाँ से आप MCA कर रहे हैं, किसी भी आप स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं तो कुछ यूनिवर्सिटीज के भी नाम है जिनमें MCA कोर्स आपको अवेलेबल मिल जाएगा, उसको भी आप CUET की काउंसलिंग में ऑप्शन में ले सकते हैं। ये सारे कॉलेजेस पहले आपको UP CET से एडमिशन देते थे। देखिए UP CET की काउंसलिंग हम लोगों ने पिछले साल काफी सारे बच्चों की UP CET की काउंसलिंग कराई थी। देखिए JEE और नीट की काउंसलिंग से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस आप लोगों को मिलते रहते हैं जो लोग JEE और नीट के लिए कर रहे हैं, बट CUET पे वीडियोस मुझे लगा कि बनाना चाहिए क्योंकि आ, कम वीडियोस हैं, ताकि जो भी CUET वाले कैंडिडेट्स हैं उनको बेहतर गाइडेंस मिल सके और अपनी आप काउंसलिंग बेहतर तरीके से कर सकें। क्योंकि आपके एडमिशन प्रोसेस में आपका एक जो काउंसलिंग प्रोसेस है, ये काउंसलिंग का जो पार्ट है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार बहुत कम नंबर पे भी बहुत अच्छा स्कोर, अच्छा कॉलेज मिल जाता है। अगर आपको ये पता हो कि कहाँ पर सीट क्या सीट अवेलेबल है, क्या प्रोसेस होने वाला है, तो वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं और आप, आप सीट को ले सकते हैं। तो काउंसलिंग जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है आपके पूरे एडमिशन प्रोसेस में। अब यहाँ पर अगर बात करें कुछ गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ की, है ना, तो ये आपके ये यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको मिल जाएंगे। अगर आप गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं तो ये कुछ आपकी स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ हैं जो आपको ऑप्शन में मिल जाएंगी। रोहिलखंड यूनिवर्सिटी, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी आपका, ये भी आपका एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। एमसीए अवेलेबल है, सिक्सटी सिक्स थाउजेंड, छियासठ हज़ार रुपये पर ईयर यहाँ पर फीस लगेगी। अगर आप वाराणसी लोकेशन पे चाह रहे हैं, बनारस लोकेशन पे, तो आपको एक महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ ये आपको कॉलेज मिल जाएगा। सिक्सटी सिक्सटी सिक्स थाउजेंड यहाँ पे भी आपकी फीस पर ईयर लगभग रहने वाली है। नेक्स्ट आपका एलयू लखनऊ यूनिवर्सिटी के बारे में काफ़ी सारे लोग पूछते हैं। इसका जो आपका एमसीए प्रोग्राम है वो सेल्फ फाइनेंस है। सेल्फ फाइनेंस होने की वजह से यहाँ पे जो फीस है, फीस स्ट्रक्चर आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा। एक लाख बारह हज़ार रुपये पर ईयर फीस लगेगी, वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड आपकी पर ईयर यहाँ पर फीस लगेगी एलयू के अंदर। ये सारे काउंसलिंग आपको मिलेंगे, जो ये सारे कॉलेज ऑप्शंस आपको CUET की काउंसलिंग में मिलेंगे, जो कि आपका यूपी टेक वाला है। इसको बार बार बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है कि आपकी काउंसलिंग कहाँ पर और कैसे होने वाली है। तो आपका लखनऊ यूनिवर्सिटी है, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ है, रोहिलखंड यूनिवर्सिटी है। देन जो कैंडिडेट्स झांसी के साइड से आते हैं यूपी में, आपको पता होगा आपका बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी, ये भी काफ़ी पॉपुलर रहा है। बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी में भी आप एमसीए ले सकते हैं। तो यहाँ पर आपका बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी में आपको एमसीए मिल जाएगा, जिसमें आपको sixty seven thousand per year fees लगेगी। फीस आपकी कम है क्योंकि ये गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है। नेक्स्ट आपका है सीसीएस मेरठ। अगर आप चाहते हैं कि आपकी फीस भी कम रहे, हॉस्टल फीस भी कम लगे, तो उसके लिए एक आपका ऑप्शन है चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी मेरठ। सीसीएस मेरठ में जो एमसीए कोर्स है, तो यहाँ पर जो हॉस्टल फीस है वो बहुत कम है। हॉस्टल फीस आपकी थर्टी थाउजेंड है। इसमें हॉस्टल में आपका रहना खाना सारा इंक्लूड है थर्टी थाउजेंड में ही। तो इससे कम आई डोंट थिंक कि इससे कम आपको हॉस्टल और कहीं पे मिलेगा। तो कम फीस में आपको एक बेहतर ऑप्शन हो सकता है। और यहाँ पर NAAC, N double A C, NAAC जो कि एक गवर्नमेंट बॉडी है, नैक का ग्रेडिंग जो आया है वो ए प्लस प्लस आया है। नैक एक गवर्नमेंट बॉडी है जो अच्छे इंस्टीट्यूट्स को रैंकिंग देती है। तो यहाँ पर जो नैक का अप्रूवल है वो ए प्लस प्लस रैंक, मतलब हाई रैंक मिला हुआ है। तो काफी इन फ्यूचर गवर्नमेंट ये सोचती है कि हाँ ये कॉलेज ग्रो करेगा और काफी सारे कोर्सेज हैं, काफी सारे कॉलेजेस इस यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड हैं। मेरठ लोकेशन पे ये लोकेटेड है। नेक्स्ट आपका एक आपको कॉलेज मिल जाता है आगरा में। जो बच्चे आगरा साइड जाना चाहते हैं, doctor Bhimrao Ambedkar university Agra. Doctor Bhimrao Ambedkar university Agra में एमसीए अवेलेबल है। Seventy two thousand rupees per year यहाँ पर आपकी फीस लगेगी। CUET की काउंसलिंग में ऑप्शन आपको मिलेगा। नेक्स्ट आपका लखनऊ लोकेशन पे अगर आप कॉलेज देख रहे हैं, गवर्नमेंट कॉलेज, तो गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी आपको मिल जाएगी केएमसी लैंग्वेज यूनिवर्सिटी। देखिए यहाँ पर और भी कई सारे कोर्सेज हैं, लैंग्वेज के कोर्सेज चलते हैं इस यूनिवर्सिटी के अंदर। केएमसी का मतलब है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, इसका पूरा नाम है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी। इसकी जो फीस है इसमें दो तरीके का आपको एमसीए प्रोग्राम मिलेगा, मतलब कॉलेज सेम रहेगा, फैसिलिटीज सेम रहेंगी, बट यहाँ पर जो फीस स्ट्रक्चर है, अगर आप एडेड वाला आपको सीट मिलता है तो 46,000 फीस लगेगा। अगर आपको सेल्फ फाइनेंस कैटेगरी वाला फीस लग, मिल, मिलता है सीट तो वहां पर आपका 77,000 फीस लगेगा। फिलहाल 77,000 भी लखनऊ लोकेशन पे एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए है। तो स्टूडेंट्स को काउंसलिंग से पहले एक सजेशन है, एक छोटा सा सजेशन ये है कि आपको सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज के पीछे नहीं भागना है। अगर आपको अच्छा प्राइवेट इंस्टीट्यूट मिल रहा है जहां पर प्लेसमेंट बढ़िया है, भले ही आपको थोड़ी सी फीस पे करनी पड़े, तो आप एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट को भी जरूर कंसीडर कर सकते हैं, जिनमें से आपका ये जैसे जेएसएस नोएडा कॉलेज है, इसमें आपका बीटेक बहुत बढ़िया है और जिन कॉलेजेस में बीटेक अच्छा है उनमें डेफिनेटली आपका एमसीए बढ़िया होगा, क्योंकि जो कंपनीज बीटेक वाले बच्चों को प्लेसमेंट देती हैं, बीटेक में जो जो कंप्यूटर साइंस और आईटी वाले सेक्टर पे जो कंपनीज आती हैं, सेम कंपनीज एमसीए वाले कैंडिडेट्स को भी प्लेसमेंट ऑफर करती हैं। जो भी आपकी सॉफ्टवेयर कंपनी है वो एमसीए और बीटेक सीएसआईटी के लिए सेम अपॉर्चुनिटीज रहती है। तो जहां पर यूं कहें कि बीटेक अगर बढ़िया है तो वहां पर एमसीए भी अच्छा होगा, एमसीए वाले कैंडिडेट्स का भी प्लेसमेंट अच्छे से हो जाएगा। जेएसएस नोएडा आपका प्राइवेट कैटेगरी में, प्राइवेट कैटेगरी में नंबर वन कॉलेज है बीटेक में, तो यहाँ पर जो एमसीए अवेलेबल है उसमें भी आप यहाँ पे एमसीए के लिए ट्राई कर सकते हैं। कट ऑफ यहाँ पर हाई रहेगी, हाई कट ऑफ पे एडमिशन मिलेगा। अगर आपको इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए तो वहाँ पर आपकी स्कोरिंग बढ़िया होनी चाहिए CUET के अंदर। फीस की बात करें one lakh thirty six thousand, एक लाख छत्तीस हजार रुपए पर ईयर फीस आपको जेएसएस नोएडा में मिलेगी। नेक्स्ट आपका एक काइट गाजियाबाद, ये भी बीटेक के मामले में बहुत बढ़िया कॉलेज है। एमसीए भी यहाँ पर आप, आपका अच्छा है, एमसीए भी आपका लगभग सेकंड नंबर पे कॉलेज रैंक होता है। फीस की बात करें तो one lakh forty thousand per year fees लगेगी, तीन साल में लगभग ढाई से तीन लाख रुपए आपका लगेगा, लेकिन एवरेज पैकेज कम से कम पांच लाख का आपको एवरेज पैकेज आपको इस कॉलेजेस में मिल जाएगा। इसके अलावा कुछ और ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे कि आपका एक कानपुर में कॉलेज है पीएसआईटी, एक आपका पीएसआईटी कानपुर कॉलेज है, ये भी आपका काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इस कॉलेज में आपको एडमिशन इजीली बच्चों को नहीं मिल पाता है, अभी नहीं मिल पा रहा है क्योंकि पिछले दो तीन साल से प्लेसमेंट बहुत अच्छे दे रहा है। तो पीएसआईटी कानपुर को देख सकते हैं। एक आपका कॉलेज है एसआरएम लखनऊ, एसआरएम जो कॉलेज है, एसआरएम एक यूनिवर्सिटी है, एक आपका कॉलेज है। तो यहाँ पर जो एसआरएम कॉलेज है वो आपका श्री राम स्वरूप इंजीनियरिंग कॉलेज है। तो कॉलेज के अंदर आपको एडमिशन लेना है। यहाँ पर एक श्री राम स्वरूप के नाम से यूनिवर्सिटी भी है, यूनिवर्सिटी में तो सीट आपको मिल ही जाएगा, बट कॉलेज में भी अगर आप ट्राई करते हैं तो यहाँ पर भी आपको एक बढ़िया ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो जो स्टूडेंट कानपुर या लखनऊ लोकेशन से है यूपी के अंदर, या इधर देखना चाहते हैं, एडमिशन लेना चाहते हैं, तो पीएसआईटी कानपुर और एसआरएम लखनऊ ये दोनों अच्छे ऑप्शन है, इनको आप कंसीडर कर सकते हैं। इसके अलावा एनसीआर में काफ़ी और भी काफ़ी सारे कॉलेजेस हैं जो आप इन दोनों जेएसएस नोएडा और काइट गाजियाबाद के बाद आपका जीएल बजाज कॉलेज है, एक आपका कॉलेज है जीएल बजाज, आपने डेफिनेटली सुना होगा, जीएल बजाज को भी आप देख सकते हो। आपका एक कॉलेज है एबीईएस गाजियाबाद, एबीएस गाजियाबाद को भी आप देख सकते हो, है ना। एक कॉलेज आपका है गलगोटिया, गलगोटिया कॉलेज को भी आप देख सकते हो, गलगोटिया यूनिवर्सिटी भी है। कोशिश करिए अगर आपको कॉलेज के अंदर एडमिशन मिलता है तो कॉलेज आपका बढ़िया है। यूनिवर्सिटी तो ओपन होता है, यूनिवर्सिटी में इंटेक भी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो यूनिवर्सिटी में इजीली आपको एडमिशन मिल जाता है। गलगोटिया कॉलेज में भी आप ट्राई कर सकते हो। तो मोस्टली कॉलेजेस बीटेक वाले हैं, फिलहाल इनके अंदर एमसीए आपको बढ़िया मिल जाएगा, एवरेज पैकेज लगभग पाँच लाख के आसपास मिल जाएगी। गवर्नमेंट कॉलेज में कई बार ओवरऑल डेवलपमेंट आपको नहीं मिल पाता है, काफ़ी क्वालिटी लाइफ नहीं मिल पाती जैसा आप चाहते हो, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेजेस में कई बार आपको काफ़ी सारे रिसोर्सेज की कमी भी देखने को मिलती है। तो इसलिए अगर आपका बजट है तो प्राइवेट कॉलेज को भी डेफिनेटली आप ऑप्ट कर सकते हैं। काउंसलिंग से रिलेटेड और भी आपको वीडियोस मिलेंगे, तो चैनल को आप लगातार फॉलो करते रहें, पूरी काउंसलिंग आपकी इस चैनल पे कराई जाएगी। काउंसलिंग में कोई भी आपको सपोर्ट चाहिए, हेल्प चाहिए तो हमारी अल्फा टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं, टीम आपको हेल्प करेगी। आपके एडमिशन प्रोसेस में आपको कोई गाइडेंस चाहिए उसके लिए स्पेशल सपोर्ट हम लोगों ने चला रखा है, आप वहां पे भी गाइडेंस भी ले सकते हैं। So thank you very much and keep watching, stay connected.